स्वागते बच्चों आप सबों का SR classes पे आज हम लोग 10th class के mathematics का एक topic पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Euclid Vibhazan Algorithm तो मैं इस विडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि Euclid Vibhazan Algorithm होता क्या है और इसे हम पढ़ते क्यों हैं तो बच्चों सबसे पहले सवाल का जवाब मैं दे दूं कि Euclid Vibhazan Algorithm क्या होता है तो Euclid Vibhazan Algorithm एक Algorithm है जिसकी मदद से हम दो हिक संख्याओं का HCF गयात करते हैं ठीक है हम Euclid Vibhazan Algorithm में Euclid Vibhazan Parameka को बार बार यूज करके दो याद नंबरों का क्या करते हैं HCF फाइंड करते हैं बस यही है Euclid Vibhazan Algorithm ठीक है तो Euclid Vibhazan Algorithm में तीन स्टेप्स होते हैं टोटल अगर आप इन तीन स्टेप्स को याद रखते हो तो हम कोई भी दो संख्या का HCF गयात कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम यहाँ पे समझ लेते हैं कि होता क्या है यह कैसे काम करता है तो मैं एक एक्जांपल के जरी आप लोगों को समझाता हूँ जैसे दो नंबर है हमारे पास एक नंबर हमने ले लिया 55 है और एक और नंबर हमारे पास वो ले लिया की 10 है और हमें इन दोनों नंबर्स का HCF find करना है HCF महत्तम समापबर तक निकालना है तो कैसे होगा तो बच्चो सबसे पहला step यहीं पर हमें क्या करना है कि जो बड़ी संख्या है उसे हम लोग भाज्य बनाते हैं और जो चोटी संख्या है उसे भाजक बनाते हैं तो आप लोग क बहुत मैं कि और आप लगों को भो बता देता हूं उसके बाद फिर हम इसे आगे continue करते हैं। और उसे कहते हैं भाजक भाग जितना वार भी लगे उसे कहते हैं भाग फल जो हम यहाँ लिखते हैं उसे क्या कहते हैं बागफल और solve करने के बाद नीचे कुछ बचता है भले ही जीरो क्यों न बचे लेकिन कुछ न कुछ तो आता है ना उसे हम लोग कहते हैं सेस्फल इसे हम लोग क्या कहते हैं सेस्फल और यहीं पर मैं एक चीज और बता दूँ जब हमने यूकलिट विभाजन पर मेका पढ़ा था तो हम ये जाने थे वहाँ पर कि ये जो भाज है बो इन दोनों संख्याओं के भाजक और भागफल के गुननफल तथा सेस्फल के जोड के बराबर हैं ना इन दोनों संख्याओं को हम लोग गुना करेंगे भाजक गुने भागफल पलस सेस्फल ये हमारा होता था युकलिट बिभाजन पर मेका युकलिट बिभाजन पर मेका में हम लोग ये पढ़े थे कि भाज ये जो होता है वो भाजक गुने भागफल पलस सेस्फल के बराबर होता है और इसी चीज़ को हम लोग बार बार यूज करकर के दो या दो से अधीक नंब तो अब आईए, मैं यहाँ पे तीन नियम लिखता हूँ, अगर वो तीनों नियम आप याद रखते हैं, तो कोई भी दो नंबर्स का आप HCF गयाद कर सकते हों, तो पहला नियम क्या है, इसे आप लोग अपने कॉपी पे नोट कर लिजिए, पहला नियम क्या है, वो मैं आप को यहाँ पे लिखवा दूँ, दो संख्याएं होगी, तो कोई तो छोटी, कोई बड़ी होगी न, तो बड़ी संख्या को भाजय बनाना है, और छोटी संख्या को भाजक बनाएंगे, यह हो गया पहला, दूसरा नियम क्या कहता है कि जब R बोले तो सेसफल जीरो के बराबर नहीं हो सेसफल जो है वो जीरो के बराबर नहीं हो तब हम लोग क्या करेंगे इसको आगे रीपीट करेंगे और उसमें फिर हम लोगों को पता करना है कि भाज़क की से बनाना है और भाज़क की से बनाना है हमें ये पता करना पड़ेगा तो भाज़क की से बनाएंगे जो पिछली बार का जो भाज़क है वो नया क्या बनेगा भाज़क बन जाएगा जो पिछली बार का भाजक है वो अगले अस्टेप के लिए क्या बन जाएगा बहाजे बन जाएगा और जो सेसफल था उसे हम लोग भाजक बनाएंगे है ना पिछली बार का जो भाजक था वो भाज्य बन जाएगा और जो सेस्फल था उसे हम लोग क्या बनाएंगे भाजक बनाएंगे मतलब कि उससे हम लोग भाग लगाएंगे ठीक है और अगर आर जीरो आ जाए इतना करने के बाद आर जीरो आ जाए तो हम लोग रुक जाए और अगर जीरो ना आए तो नहीं रुकेंगे फिर से इसी चीज को रिपीट करते रहेंगे एक्जामपल के जरी हम लोग समझेंगे आप एक वारी से अपने कॉपी पे नोट कर लिजेगा एक नियम और है वो यह है कि इतना हमने किया और हमने देखा कि जो सेसफल है सेसफल को जिस अस्टेप में और जीरो हो ना उसस अस्टेप का बात कर रहें हैं उस अस्टेप का भाजक जो है वो हमारा क्या होगा एचसी एफ होगा उस step का भाजक जो है वो क्या होगा HCF होगा इतना आप लोगों को याद रखना है अगर आपने इतना याद रख लिया तो फिर आप किसी भी दो numbers का HCF आप लोग find कर सकते हो ठीक है तो आप लोग एक वारी से note कर लिजिए वीडियो को pause करके मैं आगे बताता हूँ जिसके जरी हम युकलिट भी भाजन अल्गोरिफम को अच्छे से समझते हैं ठीक है तो हम दो numbers ले लिया एक हमारे पास 55 है और दूसरा है 10 हमें पता करना है कि इन दोनों संख्याओं का HCF क्या होगा महत्तम समापबर्तक क्या होगा तो पहला नियम क्या कहा था कि जो 55 है बड़ी संख्या है उसे क्या बनाना है भाजे बनाना है ठीक है तो हमने बड़ी संख्या को क्या कर लिया भाजे बना लिया 55 और छोटी संख्या जो है उसे क्या करना है भाजक बनाना है तो छोटी संक्या को भाजक बना लिया, अब हम भाग लगाएंगे, तो कितनी बार में लगेगा? पांच बार में लगेगा? पचास आएगा, सेसफल कितना बचा? पांच तो इस चीज को यूक्लिट बिभाजन परमेका में जैसे लिखा जाता था, हम वैसे लिखेंगे सेसफल के बराबर है, अब हमें यहाँ पर चेक करना होता है, जैसा कि मैंने अस्टेप 2 के लिए बताया था, कि अगर R 0 आ जाए, तब तो हम रूक जाएंगे, और अगर R 0 ना आए, R का मतलब क्या यह वाली संक्या है, यह अगर 0 नहीं आए, तो यह 0 है? नहीं है, तो हमें का भाजक था, वो इस बार का भाजे बनेगा, और जो पिछली बार में जो सेसफल आया था, वो क्या बनेगा? भाजक बनेगा, बात समझ में आई यह आई, यहाँ देखिए, अगले अस्टेप के लिए हम क्या करेंगे? कि पिछली बार का जो भाजक है ना, उसको उठा के क दो बार में लगेगा, है ना, दस आया, और यहाँ नीचे सेस क्या बचा? जीरो बचा, है ना जी, तो देखिए, यह जो संख्या है, वो कहां आजाता है? यहां आजाता है, भाजक बन जाता है, तो दस था, उसे हमने पांच से भाग लगा आया, तो कितनी बार में लगा? दो बार में लगा, और 6 कितना बचा, 0, 6 कितना बचा है, 0, हम यहां से देखेंगे, है न, इस 10 के equal क्या लिखेंगे, कि 10 is equal to 5 into 2, और plus में क्या है, 0, यहां पर R क्या आ गया, 0 की equal आ गया, है न, जी, यह देखिए, R जो है, वो क्या हो गया, 0 के equal आ गया, 0 के बराबर आ गया, तो जब R 0 के बराबर आ जाए, तो मैंने तीसरे नमबर पे क्या लिखवाया था, कि जब R 0 हो जाता है, तो उस step का जो भाजक होगा, बही हमारा क्या होगा, HCF होगा, तो हम लोग चेक करेंगे, कि इस step का भाजक कोन है, तो भाजक यही है न, इसी संख्या को तो भाजक बो 55, 10 is equal to कितना हो जाएगा, 5, और यही है Euclid Vibhazan Algorithm, जिसके जरीए हमने क्या किया, HCF फाइंड कर दिया, ठीक है जी, आप इसको क्या कर सकते हो, 10, 55 भी लिख सकते हो, कोई अलग बात नहीं है, कोई दूसरी बात नहीं है, तो आईए Euclid Vibhazan Algorithm को एक और example के जरीए समझने की कोसिस करते हैं, मैं उमीद करता हूँ कि इस example के जरीए आपको जो भी dots होंगे, वो सारे clear हो जाएंगे, तो देखते हैं अगला example क्या है, इस बार example हमने दो संख्याएं लिया है, एक संख्या 112 है और दूसरा क्या है, 15 है, तो मैंने पहले आश टेप में क्या बताय तो कितनी बार में लगेगा, साथ बार में लगेगा, कितना आएगा, 105, सेस फल कितना बचेगा यहां पर, सेस कितना बचेगा, तो बारह में से पांच चला गया, तो कितना बचेगा, साथ बचेगा, है ना, साथ बच गया, तो अब इस चीज को हम लोग युकलिट भी पर मेका जैसे लिखते हैं ऐसे लिखेंगें क्या है यह जो बड़ी संख्या है बहाज बरावर क्या भाजक गुने भागफल ब्लस सेसफल नहें लों इस टेप को आगे बढ़ाएंगे और अगले हस्टेप के लिए क्या करना है अगले हस्टेप में इस संख्या को हम लोग भाज्य बनाएंगे और इस संख्या को भाजक बनाएंगे ये वाली संख्या सेस फल को भाजक बनाते हैं मतलब कि ये जो 7 है, इसे हमने भाजक बना दिया, और इस 15 को भाजे बना दिया, कितनी बार में लगेगा? 2 बार में लगेगा, कितना आया? 14, सेस कितना बचा? 1 बचा, अब इस चीज को यहां लिखना है, तो 7 को क्या लिखेंगे 7 15 को लिखेंगे 7 गुने दू और प्लस 1 सेस कितना बचा 1 बच गया ना सेस यहां भी R जो है वो 0 के बराबर नहीं है R 0 के बराबर नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे इसे फिर से continue करेंगे continue करने का तरीका वही होगा यह जो संख्या है वो इस बार भाज़े बनेगा है ना और यह संख्या क्या बनेगा भाज़क बनेगा तो कितना यहां से समझते हैं चीजों को यह एक है भाग लगाएंगे किसमे 7 में तो कितनी बार में लगेगा 7 बार में ही लगेगा और 6 कितना बचेगा 0 बचेगा तो कैसे लिखेंगे 1 गुने 7 और पलस में 6 कितना बचा 0 बचा था ना तो यहाँ पर लिखेंगे कि R जो है वो 0 के equal हो गया इसलिए H, C, F कौन होगा H, C, F, of इन दोनो संख्याओं का 112,15 is equal to मैंने कहा था इस step का जो भाजक होगा तो भाजक कितना है? एक है तो HCF भी कितना होगा? एक होगा और ये है answer तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और Euclid भी भाजन algorithm में अब आप लोगों को कोई परेसानी नहीं होगी तो अगर वीडियो आप लोगों को सच में पसंद आया है तो इसे एक लाइक जरूर कर दें क्योंकि आपके लाइक से हमें motivation मिलता है और इसे अपने दोस्तों में share करें चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा लें थैंक्स पर वाचिंग बने रहे है इसार क्लास के सब